Hello friends, welcome to my Pathshala for you. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे most important books and author की, जो आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, डेफिनेटली ये वीडियोस आपके आने वाले एग्जाम के लिए हेल्प करेगी। और दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करिए और माई पाठशाला फॉर यू को सब्सक्राइब करना न भूलिए। और इस वीडियो की PDF आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी प्राप्त कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। और आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में लॉन्च की गई किताब Wuhan diary dispatches from a quarantined city के लेखक कौन है? तो देखिए, हाल ही में ये कोरोना वायरस के चलते हुए वुहान से ही कोरोना वायरस फैला था और उसके ऊपर अभी वहाँ पे वायरस कैसा फैला था उसके ऊपर एक बुक आई है और इसके लेखक है फांग फांग या फैंग फैंग भी आप कह सकते हैं। और इसमें ये लिखा गया है कि कोरोना वायरस वुहान शहर में किस प्रकार फैली थी। ठीक है, आप देख लेंगे इसके लेखक हैं ये फैंग फैंग या फांग फांग। ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे हम देखते हैं, Messiah Modi a tale of great expectation book के लेखक कौन है? तो देखिए, इसके लेखक है तवलीन सिंह, इसके लेखक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हमारा करेक्ट हो जाएगा, Messiah Modi a tale of great expectation. ठीक है, ये ध्यान रखेंगे, तवलीन सिंह है। और यह तवलीन सिंह एक पत्रकार है और जिन्होंने हमारे पीएम नरेंद्र मोदी के अनुभव के ऊपर एक पुस्तक उन्होंने लिखा है, मसीहा मोदी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में my encounter in parliament book किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए, अभी ये पुस्तक लिखा गया है भालचंद्र मुंगेर के द्वारा ये पुस्तक लिखा गया है, माई एनकाउंटर इन पार्लियामेंट। ठीक है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट पुस्तक है। ठीक है, भालचंद्र द्वारा ये लिखा गया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, लीगेसी ऑफ लर्निंग पुस्तक का विमोचन हुआ है अभी और इसके लेखक कौन है? तो देखिए, इसके लेखक है सविता छाबड़ा। ठीक है, लीगेसी ऑफ लर्निंग ध्यान रखेंगे, legacy of legacy of learning पुस्तक के लेखक हैं सविता छाबड़ा। ठीक है, और देखिए इन्होंने भागवत गीता को सरल और सहज भाषा में इस पुस्तक के माध्यम से प्रस्तुत किया है, जिसका नाम है लीगेसी ऑफ लर्निंग। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में लॉन्च की गई पुस्तक अ विनिंग सिक्सर किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए, विनिंग सिक्सर ये लिखा गया है डब्ल्यू वी रमन के द्वारा ये पुस्तक लिखा गया अ विनिंग सिक्सर। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं, हाल ही में लॉन्च कर्म योद्धा ग्रंथ किसके, कर्म योद्धा ग्रंथ किताब किसके जीवन के ऊपर लिखी गई है? देखिए, कई बार कुछ पुस्तक ऐसी होती है जो उसके लेखक इंपॉर्टेंट ना होकर वो किसके ऊपर लिखा गया वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, तो देखिए कर्म योद्धा ये ग्रंथ लिखा गया, ये पुस्तक लिखा गया और ये किसके ऊपर लिखा गया, ये पीएम नरेंद्र मोदी के ऊपर ये पुस्तक लिखा गया कर्म योद्धा। ठीक है, ये ध्यान रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, Vijayant at Kargil the life of Kargil hero नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए इसके लेखक है कर्नल वी एन थापर और नेहा द्विवेदी इसके लेखक है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और देखिए करगिल में विजय थापर की जो उन, उनके शहीद हुए थे और उनके जीवन के ऊपर ये पुस्तक लिखा गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कोरोना वायरस से रिलेटेड है और ये कोरोना वायरस पर लिखी गई एक और पुस्तक है हाउ कंटेजियन वर्क्स के लेखक कौन है? तो देखिए इसके लेखक कौन है? पाउलो जियोडोर्नो, ठीक है, इसके लेखक है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और उन्होंने ये बताया कि जब ये ग्लोबल क्राइसिस है उसके बीच में हमारी साइंस अवेयरनेस और कम्युनिटी ये सारी चीज़ जो है इस समय कैसी है उसके ऊपर इन्होंने लिखा। और देखिए पाउलो जियोडोर्नो ये इटली के एक प्रसिद्ध लेखक है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे हम देखते हैं कि हाल ही में शेमलेस पुस्तक का विमोचन हुआ है, इसके लेखक कौन है? तो देखिए शेमलेस पुस्तक है जिसका नाम और इसके लेखक है तस्लीमा नसरीन, ठीक है। बहुत ही एक फेमस राइटर है और इन्होंने अभी लिखा है शेमलेस, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, एग्जाम वॉरियर्स पुस्तक के लेखक कौन है, इनकी किसके द्वारा लिखा गया है पुस्तक? देखिए तो एग्जाम वॉरियर बहुत ही इंपॉर्टेंट पुस्तक है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये पूछा जाता है, क्यों? क्योंकि ये हमारे पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। और इस पुस्तक में उन्होंने बोर्ड एग्जाम की तैयारी कैसे की जा सकती है और ये उस पर आधारित पुस्तक है और उस एग्ज़ाम में जो भी टेंशन होती है उसको उससे निपटने के लिए कुछ ट्रिक्स उन्होंने बताए हैं और साथ ही में स्टूडेंट अच्छे नंबर कैसे ला सकते हैं उसमें इन्होंने कुछ टिप्स भी इसमें बताए हैं। एग्ज़ाम वॉरियर पुस्तक नरेंद्र मोदी जी की द्वारा लिखा गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 281 एंड इट्स बियॉन्ड बुक किसकी आत्मकथा है? तो देखिए बीवीएस लक्ष्मण की आत्मकथा है। और देखिए ये इसके लेखक कौन है, सह लेखक ये है आर कौशिक और उन वो एक पत्रकार है और उन्होंने वीवीएस लक्ष्मण द्वारा बनाए गए टू एटीन एट्टी वन रनों के ऐतिहासिक पारी के बारे में उन्होंने ये वर्णन किया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Maharana Pratap the invincible warrior पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है, ठीक है। तो देखिए इस पुस्तक के जो लेखक हैं और ये है रीमा आहूजा। और देखिए कि इन्होंने महाराणा प्रताप जो एक राजपूत थे और उनके जीवन के बारे में वर्णन किया और उन्होंने हल्दी घाटी की जो प्रसिद्ध लड़ाई हुई थी 1576 में उसके बारे में उन्होंने व्याख्या किया, ठीक है। और ये महाराणा प्रताप और अकबर के बीच में जो लड़ाई हुई थी उसके बीच में बारे में इन्होंने वर्णन किया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, a century is not enough पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पुस्तक है a century is not enough, ये सौरभ गांगुली के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे हम देखेंगे बी इसमें करेक्ट हो जाएगा। और देखिए ये इन्होंने बहुत सारे राज खोले हैं अपनी जो एक तरह से की जो सक्सेस स्टोरी है उसके बारे में इन्होंने लिखा और एक तरह से ये सौरभ गांगुली की ऑटोबायोग्राफी भी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं, विवेक दीपनी पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए विवेक दीपनी इसके लेखक है आदि शंकराचार्य, ठीक है। और देखिए आदि शंकराचार्य ने इस पुस्तक में जो शंकराचार्य द्वारा लिखी गई सूक्तियों का जो है संकलन इसमें किया है। और इस पुस्तक का विमोचन किसने किया था? हमारे उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू जी के द्वारा इसका विमोचन किया गया था, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे देखते हैं, बदलते भारत यानी कि चेंजिंग इंडिया पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए यह पुस्तक लिखा गया है मनमोहन सिंह के द्वारा, जो हमारे पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं मनमोहन सिंह के द्वारा ये लिखा गया चेंजिंग इंडिया, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, ब्री डिजिटल नेशन नामक पुस्तक का विमोचन किसके द्वारा हुआ है? तो देखिए इस पुस्तक का जो विमोचन किया है हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया था और इसके लेखक कौन है? एन चंद्रशेखरन और रूप पुरुषोत्तम इसके लेखक हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। ब्री डिजिटल नेशन पुस्तक के जो विमोचन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा और इसके लेखक है एन चंद्रशेखरन और रूप पुरुषोत्तम, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, I do what I do पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए इसके लेखक है हमारे पूर्व जो आरबीआई के गवर्नर थे रघुराम राजन के द्वारा लिखा गया I do what I do और ये तेईसवें नंबर के गवर्नर रह चुके हैं और अभी हमारे वर्तमान में गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास, जो प्रेजेंट टाइम पे पच्चीसवें नंबर के गवर्नर है। ये क्रम आपसे जरूर पूछा जाता है एग्जाम में, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, द पैराडॉक्सिकल प्राइम मिनिस्टर पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए द पैराडॉक्सिकल प्राइम मिनिस्टर इसके लेखक है शशि थरूर, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, माई लाइफ माई मिशन पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? और यह पुस्तक लिखा गया है बाबा रामदेव के द्वारा यह पुस्तक लिखी गई है और उन्होंने अपने मिशन के बारे में इसमें डिस्क्राइब किया है कि वो किस तरह के मिशन चाहते हैं, ठीक है, देश के लिए, देश को आगे बढ़ाने के लिए, स्वदेशी को अपनाने के लिए, ये सारी चीज़ उन्होंने इसमें लिखा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ड्रीम्स फ्रॉम माय फादर पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए ये अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा के द्वारा लिखा गया ड्रीम्स फ्रॉम माय फादर ये पुस्तक इन्होंने लिखा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पुस्तक है, आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, विस्पर्स ऑफ टाइम पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए यह पुस्तक लिखा गया है डॉक्टर कृष्णा सक्सेना के द्वारा लिखा गया विस्पर्स ऑफ टाइम, ठीक है। और देखिए कि इसका जो विमोचन किया था स्मृति ईरानी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था, विमोचन किया गया था, ठीक है। अगला एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पुस्तक है जिसका नाम है मिल्क मैन बुक, किसके द्वारा लिखी गई? तो देखिए एना बर्न्स के द्वारा लिखी गई है और बहुत ही फेमस किताब है और इसके लिए उनको बहुत सारे अवार्ड भी मिला है एना बर्न्स को, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नोट्स ऑफ अ ड्रीम पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए इसके लेखक है कृष्णा त्रिलोक, ठीक है। और इन्होंने ए ए आर रहमान हमारे जो बहुत ही भारत के प्रसिद्ध संगीतकार है और ऑस्कर विनर है, उनके ऊपर जीवन के ऊपर उन्होंने ये पुस्तक लिखा है नोट्स ऑफ अ ड्रीम, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, फ्लाइट पुस्तक के लेखक कौन है? ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पुस्तक है और इसको जो इन्होंने लिखा है ओल्गा टोकार्चुक। और देखिए ये पॉलिश उपन्यासकार है और उन्होंने इसके लिए फ्लाइट्स के लिए उनको इस बार जो है बुकर प्राइज़ भी इनको मिला था, ठीक है। और उन्होंने उपन्यास पे जो है उन्होंने ये बताया कि समय, अंतरिक्ष और मानव शरीर की रचना पर आधारित इनकी ये बुक है जिसका नाम है फ्लाइट्स, ठीक है, ध्यान रखेंगे। ओल्गा टोकारचुक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन इसमें देखते हैं, सैफरन सॉर्ड्स किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए सैफरन सॉर्ड ये जो लिखा गया है ये मनुषी सिन्हा रावल के द्वारा लिखी गई है और इस पुस्तक में उन्होंने एक तरह से जो है जो युद्ध के बारे में अच्छे से डिस्क्राइब किया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, गेम चेंजर किसके द्वारा लिखी गई है? और देखिए गेम चेंजर ये शाहिद अफरीदी और वजाहत खान के द्वारा लिखी गई है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और देखिए ये शाहिद अफरीदी की आत्मकथा भी है गेम चेंजर, ठीक है। कई बार इस तरह से एग्जाम में पूछा जा सकता है कि गेम चेंजर किसकी आत्मकथा है, तो ये शाहिद अफरीदी जो पाकिस्तान के एक क्रिकेटर हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नो स्पिन किसके द्वारा लिखी गई है और यानी कि ये किसकी आत्मकथा है? तो देखिए ये शेन वॉर्न जो ऑस्ट्रेलिया के एक बहुत ही फेमस स्पिन बॉलर थे और इन्होंने अभी लिखा है नो स्पिन जो है इनके द्वारा एक पुस्तक लिखी गई है, उनकी आत्मकथा भी है। अगला क्वेश्चन है, क्रिक जोन नाम की पहली महिला क्रिकेट पत्रिका का विमोचन किसके द्वारा किया गया? तो देखिए ये स्मृति मंधाना के द्वारा ये किया गया है और क्रिक जोन नाम की एक पत्रिका जो महिलाओं पर आधारित है और इसके विमोचन किया है स्मृति मंधाना ने, ठीक है। आप फिगर में देख लेंगे ये है स्मृति मंधाना। अगला क्वेश्चन है, Undaunted saving the idea of India पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए ये पुस्तक लिखा गया है हमारे पूर्व जो फाइनेंस मिनिस्टर थे पी चिदम्बरम के द्वारा ये पुस्तक लिखा गया, Undaunted saving the idea of India. Next question है, Hema Malini beyond the dream girl पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है, इनके इसके लेखक कौन है? तो देखिए इसके लेखक हैं राम कमल मुखर्जी। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे राम कमल जी कमल मुखर्जी जिसके द्वारा Hema Malini beyond the dream girl ये पुस्तक लिखी। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं, खूनी बैसाखी पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए इसके लेखक है नानक सिंह, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और देखिए इस पुस्तक को 13 अप्रैल 1919 में जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था उसके दौरान जो भी दर्दनाक अनुभव है उसके बारे में उन्होंने लिखा था, लेकिन अंग्रेजों ने इसको बैन कर दिया, परंतु अब उनके पोते नवदीप सिंह ने इसको जो है लॉन्च किया और इसका अंग्रेजी में अनुवाद भी उन्होंने किया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, डेमोक्रेसी ऑन दी रोड पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए इस पुस्तक के लेखक है रुचिर शर्मा, ठीक है, डेमोक्रेसी ऑन दी रोड, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे हम देखते हैं कि थर्ड पिलर पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए यह पुस्तक भी लिखा गया है रघुराम राजन के द्वारा, जो हमारे पूर्व आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं, ठीक है, रघुराम राजन, ठीक है, थर्ड पिलर पुस्तक उन्होंने लिखा है। सेलेस्टियल बॉडीज पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए सेलेस्टियल बॉडी के लेखक है जोखा जोखा अलार्ती, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हमें करेक्ट हो जाएगा। और देखिए ये भी बहुत ही फेमस पुस्तक है जिसके लिए उनको काफ़ी सारे जो है अवार्ड मिली है और ये ओमान की लेखिका है जोखा अलार्ती।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, द रूल ब्रेकर पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए इसके लेखक है प्रीति शेनॉय, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। द रूल ब्रेकर पुस्तक के लेखक है प्रीति शेनॉय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोदी अगेन पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? तो देखिए इसके पुस्तक के नाम है आभास मालदीहार। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा, मोदी अगेन पुस्तक के लेखक हैं आभास मालदीहार। अगला क्वेश्चन है, वी आर डिस्प्लेस पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए इस पुस्तक के लेखक है मलाला यूसुफजई। और देखिए मलाला यूसुफजई को सबसे कम उम्र में जो है इनको पीस, नोबेल का पीस प्राइज मिला था और जो ये सबसे कम उम्र की महिला है जिसको ये नोबेल पीस प्राइज मिला था, ठीक है। और इन्होंने अभी लिखा है वी आर डिस्प्लेस पुस्तक इन्होंने लिखा है, फिगर में देख रहे होंगे। अगला क्वेश्चन है, हिट रिफ्रेश पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए इस पुस्तक के लेखक है सत्य नडेला, जो माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ है। हिट रिफ्रेश इस पुस्तक इन्होंने लिखा है सत्य नडेला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, winning like a Sourav think and succeed like Ganguly पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए इसके लेखक है अभिरूप भट्टाचार्य, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, द इंग्लिश पेशेंट पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पुस्तक है, ये आप ध्यान रखेंगे, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और देखिए माइकल ओंडाजेटे ओंडाज ओंडांटेजे, और देखिए इसके लिए इनको ये गोल्डन बुकर प्राइज भी इनको मिला है, ठीक है, ध्यान रखेंगे माइकल ओंडाटजे है, ठीक है, इनका नाम। अगला क्वेश्चन है, इलेवेंथ आवर पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए इस पुस्तक के लेखक है एस हुसैन जैदी, इसके पुस्तक के लेखक है और इन्होंने छब्बीस ग्यारह के आतंकवादी हमले के बारे में इस पुस्तक में इन्होंने लिखा है, एस हुसैन जैदी। अगला क्वेश्चन है, Virat the making of a champion किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए इस पुस्तक के लेखक है नीरज झा और विधांशु कुमार, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है, द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये है संजय बारू, ठीक है। हमने देखा था कि पैराडॉक्सिकल प्राइम मिनिस्टर लेखक कौन थे, वो शशि थरूर थे। यहाँ पे एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर है वो संजय बारू। और देखिए संजय बारू ये प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के मीडिया सलाहकार थे और उन्होंने 2004 से लेकर 2008 के जो अनुभव थे उनके जो स्मरण, जो स्मरण के आधार पर उन्होंने पुस्तक लिखा है, जिसमें the accidental prime minister the making and unmaking of Manmohan Singh, उसके बारे में इन्होंने लिखा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति श्री वेंकैया नायडू द्वारा दो वर्ष के कार्यकाल पर लिखी गई पुस्तक लिसनिंग लर्निंग एंड लीडिंग का विमोचन किसने किया? तो देखिए इस पुस्तक का विमोचन किया है हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी ने इस पुस्तक का विमोचन किया है, ठीक है। और इसके राइटर कौन है? वेंकैया नायडू, जो हमारे उपराष्ट्रपति हैं अभी वर्तमान में, ठीक है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पे, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के भाषणों पर आधारित पुस्तक का नाम क्या है? तो देखिए इस तरह की पुस्तक बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है और इसके नाम है लोकतंत्र के स्वर, ठीक है। तो देखिए कोई भी जो हमारे गवर्नमेंट ऑफिशियल या जो भी अच्छे पदाधिकारी होते हैं उनके द्वारा लिखी गई पुस्तक बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन इसमें देखते हैं, माइंड मास्टर किताब किसने लिखा है? तो देखिए माइंड मास्टर ये पुस्तक लिखा है विश्वनाथ आनंद, जो हमारे जो ग्रैंड मास्टर है चेस के, और उन्होंने ये पुस्तक लिखा है माइंड मास्टर, ठीक है, विश्वनाथ आनंद जी के द्वारा लिखा गया है। अगला क्वेश्चन है, good economics for hard time किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए इस पुस्तक के लेखक हैं यहाँ पे अभिजीत बनर्जी और एस्थर डुफ्लो, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारे करेक्ट हो जाएगा, ए और बी। देखिए इस बार की जो इकोनॉमिक्स में नोबेल प्राइज मिला था तीन लोगों को, और ये तीन लोगों ने अभिजीत बनर्जी, एस्थर डुफ्लो और माइकल क्रेमर, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ten studies in Kashmir history history and politics पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए इस पुस्तक के लेखक है काशीनाथ पंडित के द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, विंग गांधी किताब किसके द्वारा लिखी गई? तो देखिए पारो आनंद के द्वारा ये पुस्तक लिखा गया है बीइंग गांधी, और इन्होंने गांधी जी के बारे में इस पुस्तक में वर्णन किया है, ठीक है, पारो आनंद। अगला और आज का लास्ट क्वेश्चन है, cricket world cup Indian challenge किताब किसके द्वारा लिखी गई? तो देखिए इस पुस्तक को लिखा गया है आशीष रे के द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया है, और इस पुस्तक में उन्होंने भारतीय दृष्टिकोण से क्रिकेट विश्व कप के इतिहास पर लिखी गई है, और उन्होंने 1975 से लेकर 1915 तक विश्व कप के जो विश्व कप हुआ था उसके बारे में उन्होंने विवरण दिया है, ठीक है, आशीष रे ने इस पुस्तक को लिखा है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा सेशन, कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके जरूर बताइए, और दोस्तों लाइक और शेयर जरूर करिए, आपका एक लाइक हमें बहुत ही मोटिवेट करता है। Thank you for watching this video. Have a wonderful day ahead.